नमस्कार दोस्तो अंसुनी सीकर्ट में आपका बहुत बहुत वागत है तो कैसे हैं आप लोग आसा करता हूँ आप लोग बहुत ही बढ़िया होंगे दोस्तो आप लोग के लिए मैं फिर से एक नए वीडियो के साथ उपस्तित हुआ हूँ दोस्तो आज हम बात करेंगे मोर के बारे में आखी मोर हमारा रास्टिय पक्ची कैसे हुआ तो दोस्तो वीडियो को सुरू करने से पहले यदि आप मेरी चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबा दे ताकि आपको हमारे वीडियो का लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे है चलिए दोस्तो शुरू करते हैं जैसा कि हम सभी जानते हैं मोर हमारा रास्टिय पक्ची है यह हमारे देश की एक मुल्ले धरोहर है आज हम आपके लिए मोर के बारे में कुछ रोचक जानकारिया लेकर आए हैं इसके अलावा आज हम आपको मोर से जुरे कुछ रोचक तक्ते भी बताने वाले हैं सांस क्रितिक और एतिहासिक रूप से यह एक महपुन पक्ची माना जाता है यह अपनी खुबसूर्थी के लिए जाना जाता है मोर की एक सुन्दर गरदन होती है मोर के पास सुन्दर और रंगीन पंक होते हैं जो देखने में मन मुहक लगा है मोर के पंको में पक्ची के सरीर की कुछ लंबाई का साथ स्रतितल का होता है पंको की लंबाई पांच फिट होती है, उनका वजन आर्ट पॉंड के बीच हो सता है, भाना जाता है कि मोर के पैर कुरूप होते हैं, यह देखने में अथे नहीं लगते हैं, मोर के पैरों में असपर्श होते हैं, इसका उप्योग मुखे गूप से अन्ने मोरों के साथ लड यह है, बारी के मौसम में मोर पंको को खोल कर नाता है, मोर का निर्थे देखकर कई लोग बहुत पसंद करते हैं, लेकिन यह कम देखने को मिलता है, वास्त अबिक्ता में मोर के नाचने का मुखे उदेस मोर्णी को आकर्शित करना और उसे सम्भूग के लिए त्यार करना ह मोर उर सकते हैं, वे सबसे बड़े उरने वाले पक्छियों में से एक हैं, वे अपने विशाल पूछ के वावजूद उर सकते हैं, हलाकि इन पक्छियों को उरते हुए देखने के लिए कम ही मिलता है, वे आम तोर पर पक्छियों की तरह उरते नहीं हैं, वे केबल तभी उरत सबसे खुब सूरत पक्षियों में से एक माना जाता है इनका सरीर विभिन रंगों से भरा होता है इनके गर्दन और सिर्फर एक सिखा होता है इनके पास मनमोह पंक और पूछ होते हैं ये नीले, लाल, हरा, बैंग, नीरन के भी होते हैं पंकों की खुब सूरती के कारण मोर के पंकों का उप्योग सजावत के लिए भी किया जाता है दोस्तों सुनहले और मनमोह पंक सिर्फ ना मोर में पाया जाता है मादा मोर में खुबशूरत पंक और खुबसूरत गर्दन नहीं होते हैं दोस्तों मोर का धार्मिक सांस्कृति यो एतिहासिक महत्वी है मोर लंबे समय से भारतिय सांस्कृतिक और समाज का हिसा रहे हैं मोर का प्रैचीन भारतिय कला और वास्तु कला में एक अदूइत्य अस्थान है भारतिय परंपराओं में इसका धार्मिक और पौरानिक महत्व है भगवान स्री क्रिस्ट उनके सिर के ऊपर मोर के खुबसूरत पंख को लगाये रहते हैं मोर देवी लक्षमी और देवी शरुसती के साथ भी जुरे हुए हैं तो मैं आपको बता दू भारतिय पुरानों में मोर से जुरी कई कहानियों को मुझूद है हिंदू धर्म में मोर का इंदर देव की छवी के रूप में चित्रित किया गया है मोर का एतिहासिक महत्वी देखनों को मिलता है मुगल काल की कई चित्रों में मोर का इत्रन किया गया है प्रसिद मुगल बात शाजहां का सिहासन एक मोड के आकार में बनाया गया था जिसे मयूर सिहासन भी कहा जाता है दोस्तो जैसा आपको पता होगा मोर को राष्टी एपक्षी का मोर को राष्टी एपक्षी कब घोसित किया गया तो मैं बताता हूँ वर्ष 1963 में मोर को भारत का रास्टिय पक्षी घोसित किया गया था मोर को रास्टिय पक्षी के रूप अपनाने के कई कारण है उनमें से कुछ कारण में मैं बताने जा रहा हूँ यह देश के भीतर अच्छी तरह से वित्रित है और यह आम आदमी द्वारा आसानी से पहचाना जा सकता है मोर का सुंदर यह ज्यान ने का प्रतीक माना जाता है मोर का धार्मिक सांस्कृतिक और पौरानिक महत्व या भारतिय सांस्कृतिक और परंपड़ाओं से जुरा है भारतिय सांस्कृतिक में इसका काफी महत्व है का हमारे मिको की तवन्बियों से जुरा है यह किसी अन्य रास्ट के रास्टिये प्रतीक से अलग मोर की कई सारी प्रजातिया होता है भारतिये में हरा और कांगो वे अपने रंग को आकार से पहचाने जाते हैं दोस्तो माना जाता है पौराणी कथाओं में उलेक मिलता है कि मोर के रोने से जो आंसु निकलते हैं, उसे पीने से मोरनी गड़ बती हो जाती है। दरसल मोर अपने बसूरत पैरों को देखकर रोता है, मोर एक पक्ची है, जो आम जीवों की तरह ही संतान उत्पन करता है, दोस्तो कुछ दिन पहले ही ये पता चला कि मोर अपनी जिन्दगी में केवल तब तब ही रोता है, जब जब वो अपने पैरों को देखता है, क्योंकि उसके पैर बहुत ही भद्दे होते हैं, लेकिन उसके पैर हमेशा से ऐसे नहीं थे, मैना जिसके पैर पीले होते थे, दरस दोस्तो ये कहानी आपको बेहदी पसंद आई होगी दोस्तो वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें सेयर करें सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तो आपको किस तरीके का वीडियो चाहिए आपको किस प्रकार का वीडियो चाहिए हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करे ताकि हम आपके लिए नया नया वीडियो लेकर आते रहें दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको बहुत ही पसंद आई होगी तो चैनल को लाइक करें